कर्म बंधन क्या होते हैं? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी विषय पर कि कर्म बंधन क्या है। पर उससे पहले हमें समझना होगा कि कर्म क्या है। कर्म तीन स्तर पर काम करता है। पहला थॉट, दूसरा इमोशन और तीसरा बिहेवियर। यानी हमारे विचार हमारी भावनाओं को प्रभावित करते हैं। जैसे विचार हैं वैसी ही भावनाएं होंगी, यानी हमारी फीलिंग्स होंगी, हम महसूस करेंगे। और जैसा हम महसूस करेंगे वैसा ही हमारा बिहेवियर यानी बर्ताव हो जाएगा। So thought, emotion and behaviour, ये तीनों मिलकर के हमारी पर्सनैलिटी को बनाते हैं, हमारे व्यक्तित्व को बनाते हैं। और जैसा हमारा व्यक्तित्व होता है वैसा ही हमारा जीवन हो जाता है। अगर हमारा व्यक्तित्व शानदार है तो जीवन भी शानदार होगा, और यदि व्यक्तित्व निम्न है तो जीवन भी निम्न हो जाएगा। थॉट, इमोशन एंड बिहेवियर, ये तीनों ही यदि हम रिपीट करते जाते हैं, लंबे समय तक रिपीट करने वाले थॉट, इमोशन, बिहेवियर हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं और हमारे सबकॉन्शियस माइंड का एक पैटर्न बन जाते हैं। क्योंकि हमारे माइंड को लगता है कि लंबे समय से जो विचार, जो भावना, जो बर्ताव हम अपनाकर प्रैक्टिस कर रहे हैं वो शायद हमारे जीवन के लिए बेहद ज़रूरी है, इसलिए हमारा माइंड उस सब पैटर्न्स को सबकॉन्शियस माइंड में भेज देता है। और जो भी थॉट, इमोशन और बिहेवियर सबकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं वो ऑटोमेटिकली यानी अपने आप चलने लगते हैं, यानी उस पर हमारा कॉन्शियस कंट्रोल खत्म हो जाता है। अब जब हमारा कॉन्शियस कंट्रोल खत्म हो गया तो हम चाहेंगे भी कि हम उन पैटर्न्स को बदल दें, तब भी हम आसानी से बदल नहीं पाएंगे। ऐसी हमारे पास बहुत सी आदतें पड़ी हैं, बहुत से बिलीफ सिस्टम्स पड़े हैं, बहुत से बिहेवियर पैटर्न्स पड़े हैं, बहुत से टेंडेंसीज पड़ी हैं, बहुत से सोच विचार आदतें ऐसी हैं जिनको हम बदलना तो चाहते हैं परंतु हम बदल नहीं पा रहे क्योंकि वो सबकॉन्शियस माइंड में इतने डीप चले जा चुके हैं कि वो ऑटोमेटिकली चल रहे हैं। अब हमारा कॉन्शियस कंट्रोल खत्म हो चुका है और सबकॉन्शियस माइंड उनको अपने आप चला रहा है। दोस्तों, जब कोई भी चीज हमारे कॉन्शियस कंट्रोल के बिना अपने आप चल रही है और हम कॉन्शियस होकर उससे बाहर निकलने की इच्छा रखते हुए भी निकल नहीं पा रहे हैं, वही कर्म बंधन है। क्योंकि हमारे विचार, हमारी भावना और हमारा बर्ताव ही हमारे जीवन का निर्माण कर रहे हैं। यही कर्म है जिसके बंधन में हम फंस गए। यदि ये हमारे कंट्रोल में हो तो हम कर्म बंधन से मुक्त हैं, और यदि हम इनके कंट्रोल में हो गए तो हम कर्म बंधन में फंस गए। अब इसमें से बाहर कैसे निकला जाए, ये प्रश्न आप सबके मन में जरूर आ रहा होगा। तो दोस्तों, इसमें से बाहर निकलने का सबसे बेहतरीन तरीका है सेल्फ अवेयरनेस, यानी अपने विचारों, अपनी भावनाओं और अपने बर्ताव के प्रति सजग हो जाना, अवेयर हो जाना। क्योंकि जब तक हम सेल्फ अवेयर नहीं हैं अपने थॉट, इमोशन, बिहेवियर के प्रति, तब तक हमारा सबकॉन्शियस माइंड ही हमारे थॉट, इमोशन और बिहेवियर को कंट्रोल कर रहा है और उनको चला रहा है। परंतु जैसे ही हम सजग होते हैं अपने विचार, भावनाओं और बर्ताव के प्रति, तब हमारे सबकॉन्शियस माइंड का कंट्रोल इन सब में से हटना शुरू हो जाता है और हमारा कंट्रोल इन पर आना शुरू हो जाता है। इसी तरह से हम धीरे-धीरे अपने इन पैटर्न से, यानी इन कर्म बंधनों से मुक्त होने लग जाते हैं। इसी तरह से जब हम सजग रहते हैं, हम अपने जीवन को बदल लेते हैं। सेल्फ अवेयरनेस यानी बाहर नहीं अंदर जाना, अंतर्मुखी होना, बाहरमुखी से अब अंतर्मुखी होना, अंदर जाना और अपने विचारों को देखना, अपने विचारों को देखना, विचारों ने जिस भावना को बनाया उस भावना को देखना और उस भावना से जिस कर्म की शुरुआत हो रही है या जो एक्शन हम करने वाले हैं उसके प्रति भी अवेयर हो जाना। विचारों को भगाने की कोशिश नहीं करना, भावनाओं को इरिटेट होकर भगाने की कोशिश नहीं करना, बस केवल उनको देखना। देखते देखते ही ये ऑटोमेटिकली आपके कंट्रोल में आने लग जाते हैं और ऑटोमेटिकली सबकॉन्शियस माइंड का ये ऑटोमेटिक पैटर्न जो है वो टूट जाता है। आशा करता हूं कि आप सभी भी अपने द्वारा बनाए गए इस कर्म बंधन के जाल से मुक्त होंगे। जैसे एक मकड़ी जाला बनाती जाती है और फिर एक दिन उसी जाले में फंस जाती है, परेशान हो जाती है, वैसे ही हमने भी अनेकों पैटर्न्स को बना लिया, अनेकों हैबिट पैटर्न्स बना लिए, अनेकों बिलीफ सिस्टम बना लिए, अनेकों ऐसी आदतों का निर्माण कर लिया जिसमें हम फंस गए। तो अभी आज से ही सेल्फ अवेयरनेस की प्रैक्टिस को अपनाइए, माइंडफुलनेस को प्रैक्टिस करिए, ताकि आप एक आनंदमयी जीवन जी सकें, एक शांत जीवन जी सकें और कर्म बंधन मुक्त हो जाएं। आशा करता हूं ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, औरों के साथ शेयर करें और मुझे भी अपने फीडबैक्स कमेंट करके अवश्य भेजें। आप सभी आनंदित रहें। धन्यवाद।